नमस्कार भाइयों बहनों, आज मैं कालमेघ, जिसको, जिसका बॉटनिकल नाम एंड्रोग्राफिस पेनिकुलेटा है, कालमेघ जो एलोपैथ में, होम्योपैथ में, आयुर्वेद में, यूनानी जितनी भी पैथी है दवा बनाने की, सभी पैथियों में कालमेघ का प्रयोग किया जाता है। लीवर संबंधी खास तौर पर जो ये बीमारियाँ हैं उससे जो दवा बनाई जाती है उसमें इसका खास प्रयोग होता है। आज मैं इसके ऊपर आपसे चर्चा करूँगा। इसके लिए कालमेघ के लिए जो जलवायु की ज़रूरत है वो जलवायु चाहे वो आ, सभी प्रकार की मृदा में इसको पैदा किया जा सकता है। जल भराव अनुपयुक्त है, माने कोई ऐसा क्षेत्र जो जहाँ भी आप चुने वो जल भराव वाला नहीं होना चाहिए। पानी निकास के साधन इसको में इसको बना लेना चाहिए जब आप इसकी खेती करते हैं तो। कालमेघ वर्षा ऋतु का फसल है। इसका पूरा पौधा पंचांग के रूप में प्रयोग किया जाता है। बिजाई सीधे बीज द्वारा अथवा नर्सरी में पौध तैयार करके की जाती है। लगभग 500 ग्राम बीज एक हेक्टेयर की नर्सरी के लिए पर्याप्त है। नर्सरी के लिए तीन इंटू डेढ़ मीटर की क्यारियाँ पंद्रह सेंटीमीटर ऊँची बनाई जा सकती हैं, आ, क्योंकि आ, और इसमें प्रचुर मात्रा में गोबर की सड़ी खाद डालने डालना चाहिए। इसके पश्चात लाइनों में बीज डालना चाहिए, हजारे से सिंचाई करनी चाहिए और आ, जब तक जमाव नहीं होता है आठ दस दिन में जमाव आप जब हो जाता है, जमाव के बाद भी फवारे से ही आप इसमें पानी डालते रहें, नर्सरी आपकी तैयार हो जाएगी जून में। जून में ही नर्सरी तैयार की जाती है और ये नब्बे दिन के अंदर ये फसल तैयार हो जाती है। नब्बे से एक सौ बीस दिन के अंदर ये कटने लायक तैयार हो जाती है। खाद का जो प्रबंधन करना है, आप जान रहे हैं कि ये आयुर्वेदिक औषधि है और औषधियों के में अगर आपने रसायन का प्रयोग किया तो बहुत से गुणधर्म बदल जाते हैं। इसलिए हमेशा मिट्टी में जैविक खाद का ही प्रयोग करें, जैविक प्रबंधन से ही आप खेती करें ताकि आपका जो उत्पाद है वो देसी बाज़ार में भी बिक सके और विदेशी बाज़ार में बिकने में भी उस आपके किसी प्रोडक्ट में रसायन की मात्रा न निकले। इसलिए जब आप खेत की तैयारी करते हैं तो 25 टन एक हेक्टेयर में गोबर की सड़ी खाद का बिजाई से पहले आप इसमें मिला दें। खड़ी फसल जब एक माह की हो जाए तो जीवाणु खाद पुनः फसल पर डालना चाहिए। क्योंकि फसल वर्षा ऋतु की है, अतः सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती, किंतु सूखे मौसम में 10 दिन के अंतराल पर सिंचाई करनी चाहिए। रोग इसमें नहीं लगते। किसी ये यह पौधा नीम की पत्ती से भी कड़वा होता है, कोई जानवर भी इसको नुकसान नहीं कर पाते। ये पूरी तरह से आपकी फसल सुरक्षित है, कीट पतंगों से भी और जानवरों से भी। फसल की कटाई बिजाई के 120 दिन या 90 दिन बाद तैयार हो जाती है। कटाई के समय आपको यह ध्यान देना है कि पुष्पन आया, माने पौधे में अगर फूल आने लगता है तो आप सोच लीजिए कि आप ये ये हमारा फसल कटाई के लिए तैयार हो गया है। कालमेघ का जड़, तना, पत्ती, फल, फूल पाँचों भाग औषधि होता है, इसलिए 10 से 15 सेंटीमीटर छोड़ करके पूरा पौधा काट लीजिए। काटने के बाद इसको आप किसी छाएदार स्थान पर पॉलीथीन बिछा करके सुखा दीजिए। ध्यान रहे कि इसको धूप में नहीं सुखाना है। और दूसरी और तीसरी कटिंग साठ साठ दिन के बाद आपको मिलेगा। इस तरह से आप तीन कटिंग वर्ष में आप प्राप्त कर सकते हैं कालमेघ की। और जब भी हर्ब को सुखाएँ तो छाया का ध्यान रखें। और जब आप इसको आ, आप छाया में सूख जाता है, अब इसके बाद आपका मटेरियल बिकने के लिए तैयार है। अब बताइए, अब इसको कैसे बेचना चाहते हैं? देसी बाजार में बेचना चाहते हैं तो सूखी जो इसको का बायोमास है उसको दवा बनाने वाली कंपनियां खरीद ले रही हैं। अगर आप इसको पाउडर फार्म में कर देते हैं मिक्सी के माध्यम से तो आपका इंटरनेशनल मार्केट में भी ये जा सकता है। आप जानते हैं कि देसी आ, मार्केट में आपको रुपए पैसे में आपको मिलेगा, लेकिन विदेशी मार्केट में जाने पर तो ये आपको विदेशी मुद्रा लेकर के आएगा। अगर इंडियन मार्केट में भी आप इसको बेचते हैं तो एक हेक्टेयर से तीस कुंतल सूखी हुई हर्ब आपको प्राप्त होती है। तीस कुंतल सूखी हुई हर्ब को को अगर आप देख लीजिए, ये एक किलो का दाम सौ रुपया है। अगर आप इसको पाउडर फार्म में कर देते हैं तो ये ये सौ रुपया केजी में आपका बिक जाएगा। अब इसके हिसाब से आप देखिए तो सौ रुपया केजी से आ, के हिसाब से अगर सौ केजी है तो सौ केजी से आपको कितना मिलता है? दस हज़ार। आप जानते हैं कि दस कुंतल बराबर आ, एक टन एक टन होता है। तो कहने का मतलब ये कि अब आप इसका पूरा अगर कॉमर्स लगाएँगे तो तीस लाख आपको आमदनी केवल एक हेक्टर की उससे आ रही है। अब आपके मार्केटिंग का रास्ता क्या है, तरीका क्या है, इसको अगर आप अपनाना जान जाएँगे तो आप निश्चित तौर पर बहुत बड़ी कमाई कर सकते हैं और लाभ लाभ बहुत अच्छा अर्जित कर सकते हैं। लेकिन इस बात के लिए अगर आप मार्केटिंग में जाना चाहते हैं तो अपना ईमेल बना लीजिए, अपना वेबसाइट बना लीजिए, ताकि जो बायर कंपनियाँ हैं उनको आप अपने प्रोडक्ट के बारे में, आप कैसे खेती कर रहे हैं, जैविक कर रहे हैं कि रासायनिक कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों की ये सूचना उनको आप डाटा के माध्यम से आप देंगे। आपके दरवाजे आकर के कंपनियाँ आपका माल उठा करके ले जाएँगी और आप मालामाल हो जाएँगे। तो किसान अब खेती के साथ उद्यमी बने तभी उसका भला होने वाला है। इन्हीं बातों के साथ वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।